नमस्कार दोस्तों, jksuccesspoint के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं एनसीएल भर्ती परीक्षा की तैयारी के लिए gk के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का 15 नंबर पार्ट। इससे पहले हम इसके 14 पार्ट हैं वो पढ़ चुके हैं। अगर आपने अभी तक वो नहीं देखे हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में उनके लिंक है, वहाँ से आप जाकर देख सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम gk के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट और एक्सेप्टेड जो एग्जाम्स में आने वाले क्वेश्चंस हैं उन क्वेश्चंस को कलेक्ट किया है। तो ये क्वेश्चंस हैं ये आगामी एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, आज का हमारा इसमें पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारत का प्रथम वायसराय था? तो ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, उनमें ये बताना है जो भारत का जो प्रथम वायसराय था वो कौन था। तो भारत का जो प्रथम वायसराय थे वो कौन था? वो हो जाएगा लॉर्ड कैनिंग। लॉर्ड कैनिंग है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। लॉर्ड कैनिंग है वो भारत के जो प्रथम वायसराय थे और 1 नवंबर उन्नीस सौ अट्ठावन को जो गवर्नर जनरल का जो पद होता था उसको वायसराय है वो कहा जाने लगा था। और जो लॉर्ड कैनिंग है उन्हें इसलिए भी मुख्य रूप से जाना जाता है क्योंकि इन्होंने 26 जुलाई अठारह सौ छप्पन ईस्वी में विधवा पुनर्विवाह होता था उसको शुरू किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महावीर किस राज परिवार में पैदा हुए थे? तो महावीर थे भगवान महावीर, वो किस राज परिवार में पैदा हुए थे? तो सबसे पहले जो भगवान महावीर थे वो कौन थे? वो थे जैन धर्म के 24वें तीर्थकर। कौन थे? जैन धर्म के 24वें तीर्थकर थे भगवान महावीर। और ये इनके पिता थे जो सिद्धार्थ इनका नाम था, वे ज्ञात्रिक क्षत्रिय कुल के थे और उनकी जो माता है जिनका नाम था त्रिशला, वो लिच्छवी वंश की राजकुमारी थी। तो महावीर का जो राज परिवार हुआ वो कौन सा हुआ? वो हो जाएगा क्षत्रिय। तो ऑप्शन नंबर बी है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सर्वप्रथम बैटल फील्ड मिसाइल कौन सी है? तो भारत की जो सबसे पहली जो बैटल फील्ड मिसाइल मतलब सतह से सतह पर मार करने वाली जो मिसाइल थी वो कौन सी थी? तो वो थी पृथ्वी। पृथ्वी है वो भारत की सर्वप्रथम सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल थी, जिसका जो प्रथम परीक्षण हुआ था, सबसे पहले जो परीक्षण किया गया था वो किया गया था सन पच्चीस फरवरी, पच्चीस फरवरी उन्नीस सौ अट्ठासी को इसका पहला सफलतम परीक्षण किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचायती राज की देश में स्थापना किस वर्ष में की गई? तो पंचायती राज है उसकी स्थापना है वो देश में सबसे पहले कब से की गई थी? तो पंचायती राज की स्थापना है वो सन उन्नीस सौ उनसठ में, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को। कब? 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को जो तत्कालीन प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, उन्होंने राजस्थान के जो नागौर जिला है वहां से पंचायती राज की शुरुआत की थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी द्वारा पहला सत्याग्रह आंदोलन प्रारंभ किया गया था। तो गांधी जी द्वारा जो पहला सत्याग्रह आंदोलन है वो कब से प्रारंभ किया गया था? तो सबसे पहले जो गांधी जी ने सत्याग्रह शब्द है इसका प्रयोग है वो तो साउथ अफ्रीका में किया था। कहाँ किया था? साउथ अफ्रीका में। और भारत में सबसे पहले सत्याग्रह का प्रयोग है वो गांधी जी ने चंपारण बिहार में किया था। तो ऑप्शन नंबर बी चंपारण में इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। और ये कब किया था? सन 1917 में भारत में चंपारण में सबसे पहले सत्याग्रह आंदोलन प्रारंभ किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर्षवर्धन की जीवनी हर्षचरित के लेखक हैं। तो हर्षवर्धन की जो जीवनी है जिसका नाम क्या है? हर्षचरित, उसके लेखक हैं वो कौन है? तो हर्षचरित है उसके लेखक हैं बाण भट्ट। बाण भट्ट हैं ये हर्षवर्धन के ही दरबार में एक प्रसिद्ध साहित्यकार थे और उन्होंने हर्षवर्धन की जीवनी लिखी थी जिसका क्या नाम था? हर्षचरित। तो ऑप्शन नंबर सी बाण भट्ट है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुतुब मीनार का निर्माण किसने पूर्ण करवाया? तो कुतुब मीनार है उसका निर्माण है वो किसने पूर्ण करवाया था? तो सबसे पहले कुतुब मीनार का निर्माण है वो किसने किया था? तो शुरू तो इसका निर्माण है कुतुबुद्दीन ऐबक ने शुरू करवाया था और इसका जो संपूर्ण कार्य है वो इल्तुतमिश ने पूर्ण करवाया था। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। इल्तुतमिश है ये कुतुबुद्दीन ऐबक का ही गुलाम था जो उसकी मृत्यु के बाद उसकी गद्दी पर बैठा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो भारत के जो प्रथम राष्ट्रपति थे वो कौन थे? तो फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया वो कौन थे? तो वो हो जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, वे भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे और ये लगातार दो बार भारत के राष्ट्रपति थे रहे थे 1950 से लेकर उन्नीस सौ बासठ तक। कब से रहे थे? 1950 से लेकर उन्नीस सौ बासठ तक लगातार दो बार भारत के राष्ट्रपति बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सुभाष चंद्र बोस ने स्वतंत्र भारत सरकार का शुभारंभ कहाँ किया था? तो सुभाष चंद्र बोस है उन्होंने स्वतंत्र भारत सरकार है उसका शुभारंभ है वो कहाँ किया था? तो इसका शुभारंभ है वो उन्होंने सिंगापुर से किया था। कहाँ से किया था? सिंगापुर से किया था। और कब किया था? वो किया था सन उन्नीस सौ तिरालीस में। उन्नीस सौ तिरालीस में इन्होंने सिंगापुर से स्वतंत्र भारत सरकार का शुभारंभ किया था, ये आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य की कला का उदाहरण मिलता है। तो विजयनगर साम्राज्य की कला है उसका उदाहरण है वो कहाँ से मिलता है? तो वो मिलता है हम्पी में। हम्पी में विजयनगर साम्राज्य है उसकी कला का उदाहरण मिलता है। और ये हम्पी है ये कहाँ पर पड़ता है? ये पड़ता है कर्नाटक राज्य में। कहाँ पर पड़ता है? कर्नाटक राज्य में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कुचिपुड़ी नृत्य शैली का उद्गम हुआ है। तो कुचिपुड़ी जो नृत्य शैली है उसका उद्गम है वो कहाँ से हुआ है? तो इसका उद्गम है वो आंध्र प्रदेश राज्य से हुआ है। तो आंध्र प्रदेश है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आंध्र प्रदेश का प्रमुख लोक नृत्य शैली है ये कुचिपुड़ी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोथल की खुदाई में से किस सभ्यता का पता चलता है? तो लोथल की खुदाई है उसमें किस सभ्यता का पता चलता है? तो इसमें पता चलता है सिंधु घाटी सभ्यता का। कौन सी सभ्यता का? सिंधु घाटी सभ्यता का लोथल की खुदाई से पता चलता है। और जो लोथल है उसका जो उत्खनन है वो एस आर राव ने, किसने? एस आर राव ने सन उन्नीस सौ पिचहत्तर ईस्वी में इसका उत्खनन कार्य है वो शुरू करवाया था। और यह एक क्या था? बंदरगाह शहर था जहां पर चावल के साक्ष्य हैं वो प्राप्त हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा की निर्वाचन संख्या को किस संशोधन द्वारा बढ़ाया गया? तो लोकसभा की जो निर्वाचन संख्या है वो किस संशोधन द्वारा बढ़ाई गई थी? तो वो बढ़ाई गई थी इकतीसवें संविधान संशोधन द्वारा। इकतीसवां जो संविधान संशोधन हुआ था कब हुआ था? उन्नीस सौ तिहत्तर में। कब हुआ था? उन्नीस सौ तिहत्तर में जो इकतीसवां संविधान संशोधन हुआ था उसके आधार पर जो राज्यों का जो प्रतिनिधित्व में अधिकतम संख्या थी 500 से घटा बढ़ाकर 525 कर दी गई थी और जो केंद्र शासित प्रदेशों में सदस्यों की संख्या थी वो 25 से घटाकर 20 कर दी गई थी। तो इकतीसवां संविधान संशोधन है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भगवान महावीर का जन्म स्थान है। तो भगवान महावीर का जन्म स्थान है वो कहाँ है? तो भगवान महावीर का जो जन्म स्थान है वो वैशाली के कुंडग्राम में भगवान महावीर का जन्म हुआ था। वो कब हुआ था? 540 ईसा पूर्व में भगवान महावीर का जन्म हुआ था वैशाली के कुंडग्राम में। और उनकी जो मृत्यु है वो हुई थी चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में, पावापुरी में इनकी मृत्यु हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरदार वल्लभ भाई पटेल अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा स्थित है। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है यह कहाँ पर स्थित है? तो सरदार वल्लभ भाई जो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है यह अहमदाबाद में स्थित है। अहमदाबाद कहाँ पर पड़ता है? यह गुजरात में पड़ता है। तो यहाँ पर सरदार वल्लभ भाई पटेल अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा स्थित है और ये भारत का आठवां सबसे व्यस्ततम हवाई अड्डा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि को एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने में कुछ समय लगता है, यह अधिकतम होता है। तो ध्वनि को एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए कुछ समय लगता है, तो ये अधिकतम समय है वह कब लगता है? तो ये लगता है सर्दियों में। सर्दियों में ध्वनि को गमन में सबसे अधिक समय लगता है। और जो ध्वनि होती है वो शुष्क वायु में जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर जो ध्वनि गति होती है वो कितनी होती है? वो होती है तीन सौ इकतीस मीटर प्रति सेकेंड। तीन सौ इकतीस मीटर प्रति सेकेंड होती है ये शुष्क वायु में ध्वनि की गति होती है।
और ध्वनि है वो शीत वायु की अपेक्षा गर्म वायु में तेजी से गमन करती है। और एक डिग्री टेम्परेचर में जब हम वृद्धि करते हैं, मतलब हम टेम्परेचर है वो वन डिग्री बढ़ाते हैं, तो ध्वनि की जो गति है वो कितनी इंक्रीज होती है, वो होती है zero point six one metre प्रति सेकंड की गति से बढ़ती है। ये आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोयले का उच्चतम कार्बन युक्त प्रकार है। तो कोयले का जो उच्चतम कार्बन युक्त प्रकार है वो कौन सा है? तो वो हो जाएगा एंथ्रेसाइट। एंथ्रेसाइट है ये सबसे बढ़िया किस्म का कोयला होता है और इसमें जो कार्बन की मात्रा होती है वो लगभग कितनी होती है, वो अस्सी दशमलव पाँच से लेकर पिचासी दशमलव सात प्रतिशत तक इसमें कार्बन की मात्रा पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से भारत की सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल कौन सी है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, उनमें ये बताना है कि भारत की जो सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल है वो कौन सी है। तो वो कौन सी हो जाएगी? वो हो जाएगी त्रिशूल। त्रिशूल है ये सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल है। और ये जो अग्नि और पृथ्वी है ये सतह से अर्थ टू अर्थ, सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल है। और ये नाग है ये क्या है? ये एक टैंक रोधी मिसाइल है। क्या है? टैंक रोधी मिसाइल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की प्रथम महिला गवर्नर कौन थी? तो भारत की जो प्रथम महिला गवर्नर बनी थी वो कौन थी? तो भारत की जो प्रथम महिला गवर्नर थी वो कौन थी? वो थी श्रीमती सरोजनी नायडू। श्रीमती सरोजनी नायडू थी ये भारत की जो प्रथम महिला गवर्नर बनी थी, महिला राज्यपाल बनी थी। और ये कब बनी थी? ये उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में, उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में ये उत्तर प्रदेश की गवर्नर बनी थी। ये आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गीता रहस्य नामक ग्रंथ के लेखक हैं। तो गीता रहस्य नामक ग्रंथ है उसके लेखक हैं वो कौन है? तो इसके लेखक हो जाएंगे बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक ने इसकी जो गीता रहस्य नामक ग्रंथ है इसकी जो रचना है वो कब की थी, कहाँ पर की थी? वो की थी मांडले, मांडले जेल है बर्मा में, वहां पर इसकी रचना की थी। और इसका जो प्रथम प्रकाशन है वो कब हुआ था? वो हुआ था उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में इसका प्रथम प्रकाशन हुआ था। और ये कौन सी भाषा में है? ये मराठी भाषा में लिखित है। तो डियर फ्रेंड्स, ये थे gk के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स में शेयर जरूर करना ताकि उनकी भी अधिक से अधिक मदद हो सके। अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।